आकाश्वणी रामपूर प्रस्तुत करता है पूझे राश्ट्रपिता महात्मा गांधी की एक सो पचासवी जैनती वर्ष के अफसर पर विशेश धारवाहिक मुहन से महात्मा आ सुनिये इस धारवाहिक की पांचुवी कड़ी शुरताओं पिछली कड़ी में हैं जैसा कि हमने बताया कि परिस्थितियों ने कुछ इस तरह से ताना बाना भुना कि गांधी जी का दक्षन अफरीका जाने का संयोग बना विलाइक से आने के बाद गांधी जी लगभग दो वर्ष ही हिंदुस्तान में रुके छे महां बंबई और डेड़ वर्ष राजकोट विलाइक जाते समय पारिवारिक बिछोह में गांधी जी को जिन सम्मंधों ने सबसे ज़्याद़ पीड़ा दी थी वो था मा का और अपने पुत्र का किन्तो अब तो मा भी चलबसी हैं पत्नी के साथ जो भी समीपेता थी उसका कारण वैचारे कादर कम और विशेभोग अधिक था इन दो वर्षों के दोरान भी गांधी जी को एक और पुत्र रत्न की प्राप्ती हुई थी चुकि केवल एक ही वर्ष का अनुवंध था अता गांधी जी कहते हैं कि इस बार पुत्र आदि के विच्छों के मुकाबले विदेश यात्रा के आनंद और मेहनताने की रूप में होने वाली आयका आकरशन थोड़ा सा अधिक था अप्रेल 1893 में गांधी जी ने एक बार पुन्ह विदेश जाने के लिए हिंदुस्तान की धर्ती को छोड़ा इस्टीमर के द्वारा बंबई से नेटाल तक की यात्रा एक महा से उपर की थी चुकि मोजांबिक के गवर्नर जन्रल भी उसी इस्टीमर से जा रहे थे अतहा एजेंट के काफी प्रियास के बाद भी जहाज में गांधी जी की सीट कन्फरम नहीं हो सकी डेक परियात्रा करके नेटाल तक पहुँचना गांधी जी को मंजूर न था भले बकालत को लेकर आत्म विश्वास या साहस जबाब दे जाता हो किन्तु बैरिस्टर होने का विश्वास यदा कदा गांधी जी के अंदर उस योगिता की गरिमा को लेकर आत्म संबान अवश्य जगा देता था अपना परिशे देते हुए गांधी जी ने जब जहाज के कप्तान से बात की तो उसने अपने ही केविन में उनकी विवस्था कर दी एक दो दिन में ही कप्तान ने गांधी जी को लेकर ये धारणा बना ली कि ये व्यक्ति धार्मिक और सरल सुभाव का है जल्द ही कप्तान के साथ गांधी जी की दोस्ती हो गई कप्तान गांधी जी को अपने जीवन के रोमांज के किस्से सुना सुना कर बोर करता रहता था कप्तान को शत्रंज का भी शौक था उसने आगरह पूरवक गांधी जी को शत्रंज सिखाई और फिर उनी के साथ खेल कर जीतता रहता और खुश होता रहता था अक्सर महीनों महीनों घर परिवार से दूर रहने वाले कप्तान की यही जिन्दगी थी तेरहवे दिन सबसे पहला बंदरगहा पड़ा लामू जहां गांधी जी के जहाज को मात्र चार-पांच घंटे रुकना था लामू से मुंबासा होते हुए जन्जी बार पहुँचना था और बहां से दूसरा इस्टीमर पकड़ना था जन्जी बार में तो आठ-दस दिन ठैरना था जंजी बार पहुँचकर यात्रियों ने बंदरगाह के निकट ही बस्तियों में किराय पर कमरे लिए आठ दस दिन के अल्प प्रवास में ही गांधी जी ने वहां बिशाल ब्रक्षों वाले घने जंगल नदी ज़रने और हर्याली के साथ साथ बहां के खुबसुरत बाजारों को भी घूमा लगभग दस दिन बाद वहां से दूसरे इस्टिमर के द्वारा गांधी जी मोजांबिक होते हुए लगभग मई के अंत तक नेटॉल पहुँचे नेटॉल के बंदरगाह को डर्बन के नाम से जाना जाता है सेठ अब्दुल्ला खुद गांधी जी को रिसीब करने नेटॉल पहुँचे थे और उन्हें अपने साथ अपने घर ले आये घर पर भी उन्होंने गांधी जी को अपने बगल वाला कमरा दिया था बाचीत के दौरान गांधी जी को पता चला कि उनका मुकदमा ट्रांस वाल में चल रहा है जबके प्रतिवादी तैयब सेठ प्रिटोरिया में रहते थे एक दो दिन बाद अब्दुला सेठ गांधी जी को डर्बन की कोर्ट में ले गए अपने वकेल से मिलवाया मुकदमे पर वकेल के साथ बहुत ही संग्षिप और आप्चारिक चर्चा हुई बाद में बे बापस घर लोटाए लेकिन कोर्ट रूम में घटी एक मामूली सी किन्तु अप्रत्याशित घटना ने गांधी जी को फोड़ा चौका दिया हुआ यूँ जब गांधी जी सेठ अब्दुला के वकेल के साथ कोर्ट रूम में बैठे थे तो मजिस्ट्रेट बार बार गांधी जी को घूर रहा था गांधी जी ने असहज अनुभव करने के बाबजूद इस बात को अन्यता ने लिया किन्तु जब उसने उंगली से इशारा करके गांधी जी को उनकी काठिया बाड़ी पगड़ी उतारने का आदेश दिया तो गांधी जी चौक गए उन्हें समझना आया कि मजिस्ट्रेट ऐसा क्यों कह रहा है लेकिन जब दोबारा उसने कुछ तल्ख वहाशा में गांधी जी को आदेशित किया तो गांधी जी उठकर कोर्ट रूम से बाहर आ गए बाद में सेथ अब्दुल्ला ने गांधी जी को इस बारे में समझाया कि केबल मुस्लिम पोशाक धरी ही अदालत में पगड़ी पहन कर जा सकता है शेश हिंदुस्तानियों को इसके इजाज़त नहीं है चूकि गांधी जी गयर मुस्लिम पोशाक के उपर पगड़ी पहने थे इसलिए मजिस्ट्रेट का टोकना बाजिप था बाहराल गांधी जी को इस छोटी सी घटना से इतना भान तो अवशे हो गया कि यहां हिंदुस्तानियों की इज़त कम है गांधी जी ने देखा कि हिंदुस्तानी बहां गुटों में बटे हुए थे एक गुट मुस्लिम ब्यापारियों का था वे अपने आपको अरब कहते थे दूसरा गुट हिंदु या पार्सी कारकुनों का था एक बड़ा समुदाय तमिल, तेलोगू और उत्तर हिंदुस्तान के गिर्मिटिया हिंदुस्तानियों का था गिर्मिट का आर्थ है एग्रिमेंट जिसके अनुसार उन दिनों गरीब हिंदुस्तानी पाँच साल तक मजदूरी करने के लिए नेटाल जाते थे गिर्मिट शब एग्रिमेंट का अपभरंश है और उसी से बना शब गिर्मिटिया अंग्रेज इन गिर्मिट बालों को कुली के नाम से पहचानते थे और चुकि वे संख्या में अधिक थे इसलिए दूसरे हिंदुस्तानियों को भी कुली कहकर पुकार लिया जाता था इस मुकदमी की तैयारी की खातिर फर्म के बकील का प्रिटोरिया से गांधी जी के लिए गुलाबा आ जाता है सेथ अबदुला गांधी जी के प्रिटोरिया जाने की तैयारी करते हैं ट्रेन में फर्स्ट क्लास के डिपे में टिकेट बुकर आया जाता है प्रिटोरिया में सेथ अबदुला के दोस्त मिस्टर मेनन के यहां गांधी जी के ठहरने की बेवस्था कर दी जाती है वहाँ ट्रेन में अगर आप लेटने के लिए बिस्तर चाहते हैं तो उसका पांच शिलिंग टिकेट के मुल्यू से अलग भुक्तान करना होता था सेथ अब्दुला के बार बार कहने के बावजूद गांधी जी ने बिस्तर की मद में सेथ अब्दुला का पैसा खर्च कराना मुनासिब नहीं समझा उन्होंने साफ कह दिया कि उनके पास अपना बिस्तर है और वो उनके लिए पर्याप्त है सेथ अब्दुल्ला भी गांधी जी की इस शराफत और इमानदारी के काईल हुए बिना नहीं रह सके गांधी जी की ट्रेन डर्वन से चलकर निटॉल की राजधानी पीटर मेरित्स बर्ग पहुँचती है यहाँ एक ऐसा वाक्या पेश आता है जो गांधी जी के अंदर एक वैचारिक क्रांती को जनम देता है और उन्हें रंग भेद जैसी सामाजिक बुराई के विरुद जन आंदोलन खड़ा करने की प्रेरण दे जाता है जैसा हमने आपको बताया कि सेठ अब्दुल्ला गांधी जी को ट्रेन में फर्स्ट क्लास के डिब्बे का टिकेट लेकर भेजते हैं अता गांधी जी ओचित टिकेट के साथ ओचित डिब्बे में यात्रा कर रहे होते हैं भिन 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 विशों पर पुस्तकें पढ़ने का शौक गांधी जी को शुरू से ही रहा बे अभी भी एक क्रिश्चन राइटर की पुस्तक पढ़ रहे होते हैं कोच अटेंडेंट यात्रियों को विद्रित किये गए विस्तरों का इसाब कर रहा होता है एक्सक्यूज मी सर आपने यहाँ अपने लिए विस्तर बुक नहीं कराया नहीं मुझे इसकी जरुवत नहीं लेकिन रात को खासी ठंड होती है यहाँ कोई फिक्र नहीं मेरे पास मेरा विस्तर है वो रहा छोटा सा माफ कीजी सर फर्स क्लास में कोई भी अपने लिए विस्तर लेके नहीं आता आप पहले व्यक्ति हैं इसमें क्या बात है जो चीज हमारे पास मुझूद है उसके लिए फिजूल पैसा क्यों खराचना चाहिए बोलो आप ठीक कहते हैं भारतिये बाकी लोगों से जादा बुद्धिमान होते हैं समझें पीटर मेरेद्व वर्ग स्टेशन पर एक अंग्रेज यात्री गांधी जी के डिब्बे में घुसता है और उनको अजीब नजरों से घूरता है पुस्तक से अलग हटकर गांधी जी का ध्यान सहसा उस पर जाता है उसे अपनी और घूरते देखकर गांधी जी उससे कुछ पूछ पाते इससे पहले ही वो वहाँ से चला जाता है गांधी जी अपनी इस मिर्थी पर जोर डालते हैं लेकिन उन्हें बिलकुल याद नहीं आता कि उस ब्यक्ति से उनकी कहीं मुलाकात भी हो वे दुबारा पुस्तक में तल्लीन हो जाते हैं कोच अटेंडेंट अलमारी में रखे विस्तरों का हाथ में पकड़ी सूची से अभी मिलान कर रहा है सुनू एक बात बताओ नर्क की अवधार्णा को लेकर क्या खयाल है तुमारा क्या तुम इस पर यकीन करते हो नहीं ना मैं भी नहीं करता लेकिन ये जो आदमी है ना इस किताब का राइटर वो एक क्रिश्चन है और ये इस पर यकीन करने की पुर्जोर बखालत करता है अच्छा है अरे ये शोर कैसा हो रहा है बार लग रहा है जैसे जगड रहे हो लोग अब मैं देखता हूं सर आप आप इंडिया से हैं सर हां इंडिया शाओट अफ्रीका में आप आप कब से हैं एक सब्ता से लेकिन ये सब क्यों पूछ रहे हैं आप जी जी वो जी वो सर उसी समय कोच के अंदर धड़ धड़ाते हुए तीन चार लोग हुसाते हैं दो सिपाही कोच कंड़क्टर और एक अंग्रे ज्यात्री गोरा कोच कंड़क्टर जब एक काले हिंदुस्तानी को बहां देखता है तो उसकी तियोरिया चढ़ जाती हैं वो हिकारत से मुह बनात गांधी जी से पोचता है एक टोम इस टेपे में क्या काना है हो कोली जी मैं प्रेटोरिया जा रहा हूं फर्स्ट क्लास का टिकेट है मेरे पास लीजे देखिए तोम है तो भाई एक का इसे मिल दिया जी डांक से मगाया है मैंने मैं एक बैरिस्टर हूं और इतना वक्त नह वकील नहीं है समझे तोम यहां से उठो और साब से पीछे वाले डिपे में जाओ ठार्ड क्लास में चली सर बें आपका समान यह चलता हूं नहीं नहीं रुके देखिए देखिए यह कार्ड है मेरा मोहन दास के गांधी एक हिंदुस्थानी कंपनी के मुकदमे के सिलसले मे प्रिटोरिया जाना हो रहा है मेरा एई सुना नहीं तुम नहीं यहां कोई काला वकील नहीं है साउथ अफरीका हाई यह देखिए मैंने लंगन से बकालत पास की है हाई कोड चांसरी का मेंबर हूं तब ही बकालत कर रहा हूं तो मैं बटाया गया न किस साउथ आफरीका में कोई का वकील नहीं है छीक आपकी निज़र में मैं काला हद्मी हूं इससे इतنا तो जाहिर हो गया कि कम से कम एक काला वकील है जो वीजिव यह साउथ अफरिका में है ए बक जफान हाफशी सवान रहाता है हम से अया दंडन फ्रापर टिकेट है मेरे पास ऐसे नहीं माने का ये आगवी उठा के बहार फ्रापर दो से अब भी सेवा ठीक है आप जो चाहे कीजे लेकिन यहां से हरकिस नहीं हिलोंगा मैं शिकोर्टी फिक को इसका सामान बहार और इसी भी अरे चालिये चालिये ये क्या कर रहे हैं आप देखें मुझे धक्का मत दीजे आप ऐसा नहीं कर सकते देखें मैं कंप्लेंड करूंगा प्लीज रूख जाईए आप रूख जाईए बिल्कुल रूख जाईए आप चालिये चालिये इनका शामान भी भाः फेकें देखें बहार प्लीज कर रहे हैं आप लोग देखें आप लोग एसा नहीं कर सकतें अरे छोड़िये मुझे अरे मैं कहता हूँ मुझे छोड़िये मैं आपकी कंप्लेंग करूँगा चालिए चालिए छोड़िये मुझे आओ कड़कड़ा थी ठंड में गांधी जी पीटर मेरित्सबर्ग रेलवे स्टेशन के वेटिंग रूम में पहुचते हैं कमरे में दिया तक नहीं था लेकिन बाहर से ज्यादा अंधीरा तो गांधी जी के मन में था सारी रात वो यही सोचते रहे कि क्या उन्हें जुक जाना चाहिए वापस भारत लोट जाना चाहिए या फिर भारतियों पर हो रहे इस अन्याय के खिलाफ संखर्श करना चाहिए मुकदमा अधूरा छोड़ कर भागना तो कायरता होगी वे सोच रहे थे कि उन्हें जो ये कस्ट और अपमान सहना पड़ रहा है ये तो बस एक बान की भर है यहां फैले हुए रोग की केबल रोग ही नहीं महा रोग है ये रंग द्वेश एक इंसान को इंसान से कम तर आकना अन्याय है उसके साथ और अगर उनमें इस अन्याय से लड़ने की शक्ती है तो उन्हें इस शक्ती का उप्योग करना ही चाहिए गांधी जी तब न महात्मा थे और नहीं रास्ट रुपिता वो तब तो के बले बैरिस्टर थे लेकिन ट्रेन में हुई अन्याय कारी घटना ने उन्हें महात्मा बनने के रास्ते पर आगे बढ़ा दिया साथ जून 1893 की रात वो रात थी जब दक्षन अफरीका के पीटर मेरेर्स वर्प के उस प्रतिक शाले में गांधी जी के सत्याग्रह की नीव रखी जा चुकी थी सत्याग्रह का अर्थ होता है अन्याय के खिलाफ शांति पूर्वक लड़ाई लड़ना गांधी जी को शायद तब नहीं पता था के उनका यही विचार कभी अंग्रेजों से भारत की मुक्ति का मार्ग भी खोलेगा गांधी जी 1893 से लेकर 1914 तक दक्षन अफरीका में रहे और लगातार नागरेक अधिकारों के लिए आंदोलन करते रहे 1915 में गांधी जी भारत लोटे और फिर यहां आकर अंग्रेजी हुकूमत के विरुद्र आजादी का बिगुल बजाया और फिर केवल यही एक घटना नहीं दक्षन अफरीका में गांधी जी को अनेकों बार बेद्वाव का सामना करना पड़ा जिन के बारे में हम आपको क्रम से बताती चलेंगे बहरहाल प्रिटोरिया भी दूर था और बहां तक टुकणों टुकणों में ही पहुचपाना संभव था पीटर मेरित्स वर्ग से चार्ल्स ट्राउन, चार्ल्स ट्राउन से जोहंस बर्ग और जोहंस बर्ग से प्रिटोरिया लेकिन फिलाहल तो गांधी जी को सबसे पहले अगली ट्रेन से चार्ल्स ट्राउन पहुँचना था गांधी जी ने बैरिस्टर की हैसिय से फर्स क्लास की टिकेट के लिए रेल्वे के महाप्रबंधक को एक टेलिग्राम भेजा साथ ही सेथ अब्दुल्ला को भी सूचित किया कि वो डर्बन में तुरंत महाप्रबंधक से मिलें हाला के महाप्रबंधक ने गांधी जी के परती रेलवे अधिकारियों के आचरण को सही ठहराया लेकिन साथ ही उन्हें आश्वस्त भी कर दिया कि उन्होंने इस्टेशन मास्टर को ये निर्देश दे दिया है कि गांधी जी को अपने गंतवे तक बिना किसी असुविधा के पहुँचने दिया जाए इस बार ट्रेन में गांधी जी ने आरक्षित वर्थ के साथ बिस्तर भी बुक कराया था इस प्रकार गांधी जी पीटर मेरिट्स वर्ख से चाल्स टाउन पहुँचे उन दिनों चाल्स टाउन से जोहन्स बर्ख पहुँचने के लिए ट्रेन सुविधा नहीं थी गोणों के द्वारा खीची जाने वाली गाड़ी चलती थी जिसे सिक्रम कहा जाता था यही चाल्स टाउन से जोहन्स बर्ख तक पहुँचाती थी बीच में एक रात के लिए इस्टेंडर्टन में रुकना पड़ता था इस्टेंडर्टन एक छोटा सा कस्बा था यहां से जोहंस पर कहुँचने के लिए दूसरे दिन दूसरी सिक्रम पकड़नी होती थी गांधी जी के पास बाकाइदा सिक्रम का टिकिट था सभी आत्री सिक्रम के अंदर ही बैठते थे लेकिन चुके गांधी जी की गिंती तो कुली परजाती में थी अता बे अंदर गोरे लोगों के साथ बैठने के लिए अधिकरत नहीं थे इसलिए सिक्रम बाला भी ऐसा ही चाहता था सिक्रम के बाहर दाएं बाएं दो पटले थे उन्हें में से एक पर कोचवान की बगल में गांधी जी को बिठा दिया गया गांधी जी को अपमान महसूस हुआ लेकिन वे ये सोच कर चुप रहे कि एक तो वैसे ही प्रिटोरिया के लिए एक दिन का बिलंब हो चुका है और दूसरे बिना किसी ठोस यह उजना या नीती के जगह जगह उलजने से कोई लाब भी मिलने वाला नहीं है अभी कुछ मिल की ही यत्रह हुई होगी कि सिक्रम के अंदर से एक गोरा अंग्रेज निकल कर आया वो सिक्रम कंपनी की ओर से सिक्रम का हैड था वो खुली हवा में पटले पर बैठ कर सिगरेट पीना चाहता था उसने रौब के साथ गांदी जी को पटले से हट कर सिक्रम के फर्ष पर बिछे मैले से बोरे पर बैठने के लिए कहा ये अपमान गांदी जी के लिए असह निये हो गया और उन्होंने अपनी जगह से हटने से इनकार कर दिया कुलियों द्वारा आदेश की अवहलना वहां के अंग्रेजों को रत्ती भर बरदाश्ट नहीं थी अगले ही छण उस गोरे अंग्रेज ने अपना आपा खो दिया उसने गांधी जी को बहा पकड़ कर पटले से नीचे खीच दिया और गंदी गंदी गालियां देते हुए उन पर थपणों की बारिश कर दी सिक्रम में कुछ लोग दयावान भी थे उन्होंने उस गोरे अंग्रेज से मारने के लिए मना किया वो ठक कर रुक तो गया लेकिन पूरे रास्ते वो गांधी जी को घूरता रहा तरजनी दिखाता रहा और धमकाता रहा गंदी जी जब इस्टेंडर्टन पहुँचे तो अनेक भारतिय ब्यापारियों ने उनका स्वागत किया ये सभी सेठ अब्दुल्ला से जुड़े थे और उन्ही ने इनको गंदी जी की खाते भेजा था गंदी जी ने उन्हें सिक्रम में घटी घटना के विशे में बताया लेकिन उन्होंने उस पर कोई आश्चरी व्यत नहीं किया उन्होंने कहा कि ये सब तो उनके साथ आए दिन घटता रहता है लेकिन अगले दिन एजेंट के माध्यम से दूसरी सिक्रम में गांधी जी की उचित ब्यवस्था करा दी गई और उन्होंने जोहन्सबर्ग तक का सफर आराम से सिक्रम के अंदर बैठ कर तै किया सेठ अब्दुला ने डर्वन से लेकर प्रिटोरिया तक हर पड़ाव पर तार के द्वारा अपनी लोगों को सूचना दे रखी थी कि बे गांधी जी से संपर्ख करें और किसी भी असुविधा का यथा संभव निवारन करें जोहन्स बर्ख में गांधी जी की भेट सेठ अब्दुल गनी से हुई बेभी साउथ अफरीका में हिंदुस्तानियों की दशा को लेकर छुप थे कहने लगे क्या करें पैसा कमाने के लिए पड़े हैं यहां और सह रहे हैं अपनान उन्होंने ट्रांसवाल को नेटाल के मुकाबले हिंदुस्तानियों के लिए ज्यादा चुनोतियों बाला बताया जोहन्स बर्ख से प्रिटोरिया तक का सफर ट्रेन से तय होना था सेथ अबदुल गनी का कहना था कि यहां कुलीयों यानि की हिंदुस्तानियों को ट्रेन में पहले या दूसरे दरजे के टिकेट नहीं दिये जाते गांधी जी ने सेथ अबदुल गनी के आदमी के हात इस्टेशन मास्टर को एक पत्र भीजवाया उसमें उन्होंने अपने बैरिस्टर होने की बात लिखी साथ ही ये भी लिखा कि वे हमेशा पहले दर्जे में ही सफर करते रहे हैं उनका अबिलंब प्रिटोरिया पहुँचना अतियावशक है पत्र का उत्तर लिखने की आवशकता नहीं वे स्वयम कल स्टेशन पहुँचेंगे आप से आशा की जाती है कि आप मेरी परिस्थिती और पद की गरिमा समझेंगे और मुझे पहले दर्जे का टिकेट उपलब्ध कराएंगे अगले दिन गांधी जी स्टेशन मास्टर के पास पहुँचते हैं वो उन्हें कुछ भला आदमी लगता है उसने कहा मैं ट्रांस वॉल से नहीं हॉलेंड से हूँ इसलिए आपकी बात समझ सकता हूँ आप सज्जन व्यक्ति लगते हैं इसलिए मैं आपको फर्स क्लास का टिकेट देतो देता हूँ लेकिन अगर रास्ते में कोई आपत्ति आए तो मुझे मत भास आईएगा गांधी जी के व्यक्तितो से इस्टेशन मास्टर का प्रभावित होना और फर्स क्लास का टिकेट दे देना अब्दुलगनी को भी चकित कर रहा था लेकिन अपनी इस आशंका से भी उन्होंने गांधी जी को अवगत करा दिया कि पहली बात तो ये कि कोच कंड़क्टर ही आपको कोच में बैठने नहीं देगा और अगर उसने बैठने भी दिया तो गोरे अंग्रेज आपत्ति उठाई बिना नहीं रहेंगे बाहराल गांधी जी फर्स क्लास के डिबे में बैठ गए जर्मिस्टन स्टेशन आते ही कोच में टिकेट चेकर आया वो एक कुली यानि के हिंदुस्तानी को फर्स क्लास में बैठा देखकर गुस्से से भर गया प्रॉपर टिकेट दिखाने के बाद भी वो गांधी जी को थर्ड क्लास के डिबे में भेजने की बात पर अडा रहा उसी समय गांधी जी के पडूस में बैठे एक उम्रदराज अंग्रेज का बिवेक जागरत होता है वे टिकेट चेकर को टोकते हैं अरे भाई जब इस आदमी के पास प्रॉपर टिकेट है तो नहा क्यों परिशान करते हो इसे और फिर मुझे तो कोई अतराज नहीं है इसके साथ बैठने से इसके बाद टिकेट चेकर ये कहते हुए आगे बढ़ जाता है ठीक है जब आपको ही कोई अब्जेक्शन नहीं है कुली के साथ बैठने में तो मुझे क्या टिकेट चेकर के चले जाने के बाद वो भदर अंग्रेज गांधी जी को आश्वस्त भी करता है कोई बात नहीं आप इत्मिनान से बैठे रहे हैं गांधी जी को आश्चरी से अधिक इस बात के खुशी और संतुस्टी होती है कि नफरतों की इस भीड में कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन के लिए इंसानियत इंसान के रंग से कहीं उपर है उन्हें उम्मीद बंधती है कि रंग भेद के विरुध लड़ाई में इस तरह की सोच के लोगों का साथ और समर्थन मिल सकता है प्रिटोरिय उतर कर गांधी जी उस भद्र अंग्रेज का शुक्रियादा करना नहीं भूलते हैं गांधी जी की ट्रेन जिस समय प्रिटोरिय इस्टेशन पर पहुँचती है उस समय रात के आठ बज रहे होते हैं चुकि उस दिन रविवार था और सारा स्टाफ छुटी पर था इसलिए उन्हें इस्टेशन पर रिसीप करने कोई नहीं आ सका रात में कहीं ठैरने का सवाल था प्रिटोरिय इस्टेशन पर मौझूद घूरे रेलवे स्टाफ ने भी गांधी जी की कोई मदद नहीं की वहीं एक अमेरिकन हबशी सच्चन जो सारी बातें सुन रहे थे और गांधी जी की जरूरत को भी समझ रहे थे बे गांधी जी को जौनस्टन फैमिली होटल में ले गए पहले उन्होंने मिस्टर जौनस्टन को एक ओर ले जाकर थोड़ी बात की मिस्टर जौनस्टन ने गांधी जी को एक रात के लिए टिकाना कुभूल कर लिया मिस्टर जॉन्स्टन ने गांधी जी को इसपस्ट बोल दिया कि उनके रेस्टोरेंट में चोके गोरे अंग्रेज ही भोजन करते हैं अता वो रेस्टोरेंट में ना आया उनका खाना उनके रूम में ही भीजबा दिया जाएगा हालाके गांधी जी को इसमें क्या अपत्ती हो सकती थी किन्तु जिस तर्क के साथ ही सुविधा दी जा रही थी वो अवश्य अपमांजनत था किन्तु गांधी जी के पास उसे सुईकार लेने के अद्रिक बिकल भी क्या था लेकिन कुछ ही समय बाद मिस्टर जॉंस्टन गांधी जी को बताते हैं कि उन्होंने गांधी जी के पद का परिशे देते हुए होटल में ठहरे मेमानों से उनके लिए रेस्टोरेंट में सब के साथ बैठकर भोजन कर सकने की सुईकृति प्राप्त कर ली है अब बे रेस्टोरेंट में बैठकर डिनर कर सकते हैं रंग देश की तल्ख धूप के बीच उदारता की ठंडी हवा का एक हलका सज्जों का भी गांधी जी को बहुत होसला देता था गांधी जी की प्रिटोरिया तक की यात्रा पूरी हो चुकी थी अगले दिन उन्हें सेठ अब्दुल्ला की बकील एड डबल्यू बेकर से मिलकर मुकदमे की तयारी शुरू करनी थी शोताओं ये तो हम सब अच्छे तरह से जानते हैं कि सबत्या ग्रह की गांधी जी की सबसे पहली कर्मभूमी दक्षन अफरीका थी हम अपनी अगली कड़ी में अवशी ही इस बेशे पर विस्तार से चर्चा करेंगे आज के लिए बस इतना ही इजाज़त दीजिए नमस्कार मोहन से महत्मा अभी आपने पोजे रास्टपिता महत्मा गांधी की 150. जैनती वर्ष के अफसर पर ये विशेश धारवाहिक सुना लेखक एबम वाचक स्वर सुरेश ठाकुर का प्रतिभागी कलाकारों का भूमिका साहित परिचाय इस प्रकार है गांधी जी की भूमिका में थे संजय कुमार, कोच अटेंडेंट साधिक हुजन, कोच कंडेक्टर मुहमत परवेज और अंग्रेज यात्री की भूमिका में थे सुदेश कुमार सैनिक सैप्रस्त थी असीम सक्सेना की थी और इस धारवाहिक के प्रस्तुत करता थे शोबित शर्मा ये धारवाहिक आकाश्वण के रामपुर केंदर से प्रसारित किया गया